तो दोस्तों आज है फिफ्थ अगस्त 2023, बात करेंगे इस वीडियो पे डिफेंस सेक्टर का दिग्गज कंपनी हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड यानी HAL की शेयर के ऊपर, जिसके ऊपर मेरा लगातार खरीदारी करने का राय था। इवन आज की डेट पे मेरा राय एकदम सेम है। तो लास्ट डे यानी फ्राइडे के दिन शेयर क्लोजिंग दिया तीन हज़ार सात सौ पैंसठ रुपये पे, एकदम फ्लैट पे, मतलब क्लोजिंग के समय आपका कोई बहुत बड़ा तेजी या गिरावट देखने को नहीं मिला। दोस्तों आपको याद होगा आज से लगभग कुछ टाइम पहले कंपनी क्वार्टरली रिजल्ट के साथ साथ स्प्लिट का भी अनाउंसमेंट किया था, उसके साथ साथ अपने शेयर होल्डर के लिए डिविडेंड का भी रिकमेंड किया था। तो स्प्लिट और डिविडेंड का क्या रिकॉर्ड डेट है, क्या एक्स डेट है, आगे वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। और उसके साथ साथ मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट कि कंपनी का क्वार्टर वन का रिजल्ट कब आउट होगा, जो कि सबसे ज़्यादा कमेंट भी आ रहा था कि सर बताइए कंपनी कब अपना क्वार्टर वन का रिजल्ट प्रेजेंट करेगा, क्योंकि ज़्यादातर कंपनी का हमने देखा रिजल्ट आउट हो चुका है ज़्यादा बड़े कंपनी का। तो और उसके साथ साथ दोस्तों क्यों मैं आपको हर बार डिफेंस सेक्टर में खास करके मझगांव डॉक, वो तो अलग बात है, वो दूसरे कंपनी, बट HAL का शेयर भी हमेशा रिकमेंड करता हूँ। ये एक वीडियो अगर आपने देख लिया, आपको दोस्तों कोई और एक्सप्लेनेशन की I think ज़रूरत नहीं पड़ेगा, क्योंकि फुल लॉजिक के साथ आपको फुल प्रूफ के साथ मैं आपको समझा दूंगा। क्योंकि नेक्स्ट दस से बीस साल क्यों मैं बार बार बोलता हूँ कि गोल्डन एरा होने जा रहा है, खास करके HAL बोलिए, मझगांव डॉक बोलिए, इस टाइप की कंपनी के केस में। अब चलिए स्टेप बाय स्टेप शुरू करते हैं और सबको मैं एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा, प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप के पूरा अंत तक जरूर देखना। तो एक एक करके देखेंगे। सबसे पहले देखेंगे कि कंपनी कब अपना क्वार्टरली रिजल्ट प्रेजेंट करेगा इस बार, यानी क्वार्टर वन का। तो कंपनी दोस्तों यहाँ पे जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का मीटिंग सेट किया है इलेवेंथ अगस्त 2023, उसी दिन दोस्तों कंपनी अपना क्वार्टर वन का रिजल्ट प्रेजेंट करेगा। और सबको मैं एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना, बिल्कुल ही फ्री है। ग्यारह अगस्त बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे ही कंपनी के द्वारा अपडेट आ जाएगा क्वार्टर वन रिजल्ट का, तुरंत मैं आपको वीडियो के साथ शेयर कर दूंगा, ठीक है। तो इलेवेंथ अगस्त कंपनी अपना क्वार्टर वन का रिजल्ट प्रेजेंट करेगा। अब दूसरे पॉइंट पर चलते हैं कि कंपनी कब वो जो पंद्रह रुपये का डिविडेंड कंपनी डिक्लेयर किया था आज से कुछ टाइम पहले, वो उसका एक्स डेट कब है। तो ये देखिए, कंपनी जो फाइनल डिविडेंड रिकमेंड किया था शेयर होल्डर के लिए पंद्रह रुपये का, उसका एक्स डेट कंपनी फिक्स्ड किया ट्वेंटी फोर्थ अगस्त 2023 को। इसका मतलब आप अगर ट्वेंटी थर्ड अगस्त, ध्यान से सुनना, आप अगर तेईस अगस्त 2023 को या तो उसके पहले HAL का शेयर परचेस करते हैं तो डेफिनेटली आप ये पंद्रह रुपये फाइनल डिविडेंड पाने के लिए एलिजिबल शेयर होल्डर बन जाएंगे। और अगर आपके पास अभी शेयर है तो डेफिनेटली आप ऑलरेडी एलिजिबल है ही, अगर आपने नहीं सेल किया तो डेफिनेटली आप एलिजिबल बन जाएंगे। ये दोस्तों डिविडेंड का हमने क्लियर कर दिया। अब बात करेंगे stock स्प्लिट। तो stock स्प्लिट का जो रिकॉर्डेड कंपनी फिक्स किया उसके लिए अभी हाथ में आपका काफ़ी लंबा चौड़ा टाइम है, ऑलमोस्ट पकड़ लीजिए मोटा मोटी दो महीने के आसपास टाइम है। तो आप देख सकते हो the company has fixed twenty nine September, तो मतलब अभी चल रहा है सिर्फ फिफ्थ अगस्त, तो मतलब आप समझ सकते हो कि बहुत अभी लंबा चौड़ा टाइम है स्प्लिट होने के लिए।
तो उसके बाद ही दोस्तों आपको शेयर प्राइस के अंदर one is to two ratio में स्प्लिट होता हुआ नजर आएगा। तो twenty ninth of September sorry जो कि one is to two ratio में स्प्लिट जो कंपनी डिक्लेयर किया था उसका रिकॉर्ड डेट कंपनी फिक्स्ड कर दिया। यानी आप अगर ट्वेंटी एट ऑफ सितंबर या तो उसके पहले HAL का शेयर परचेस करते हैं तो डेफिनेटली आप ये स्प्लिट पाने के लिए भी एलिजिबल शेयर होल्डर बन जाएंगे। तो होपफुली दोस्तों आपको अच्छे से मालूम पड़ गया कि कब कंपनी का रिजल्ट आउट होगा। फिर से मैं आपको एक बार एक्सप्लेन कर देता हूँ। स्प्लिट का जो रिकॉर्ड डेट है ट्वेंटी नाइन्थ, डिविडेंड का जो एक्स डेट है मतलब रिकॉर्ड डेट एक्स डेट आज की डेट में तो सब कुछ सेम है ट्वेंटी फोर्थ को, और कंपनी अपना क्वार्टरली रिजल्ट प्रेजेंट करेगा ग्यारह तारीख को। तो ये तीनों डेट दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट होने जा रहा है। फिर भी नज़दीक आने पे मैं आपको फिर से रिमाइंड कर दूंगा जैसे कि हर बार करता हूँ। अब जो इंपॉर्टेंट सवाल आ रहा है कि मैं क्यों बार बार डिफेंस सेक्टर, खास करके नेक्स्ट बार बार बोलता हूँ कि दस साल पंद्रह साल डिफेंस स्टॉक्स के लिए, डिफेंस सेक्टर के लिए, खास करके HAL के लिए, मझगांव डॉक के लिए गोल्डन एरा होने जा रहा है। तो उसका एक प्राइम एग्जांपल को देखिए, कुछ टाइम पहले हमने देखने को मिला कि अर्जेंटीना का डिफेंस मिनिस्ट्री आया था इंडिया पे, और उसके साथ साथ जो हमारे light and medium utility helicopters है उसके ऊपर एक एग्रीमेंट भी साइन हो चुका है, एकदम कंफर्म ऑफिशियल न्यूज़ हो चुका है। तो ये तो बस शुरुआत है, इसके पहले भी हमने देखा था बहुत सारे ऑर्डर पड़े हैं। जो ब्रोकरेज है, एनालिस्ट है, लगातार हमने देखा खास करके डिफेंस सेक्टर, डिफेंस स्टॉक को लेकर बुलिश शो कर रहा है। जैसे कि आप देख सकते हो रिसेंटली HAL के ऊपर एक एनालिस्ट ने शॉर्ट टर्म जो टारगेट दिया तीन हज़ार नौ सौ रुपये का, और जो पोजिशनल टारगेट दिया चार हज़ार चार सौ पच्चीस रुपये का। I think ये जो या जिस क्वालिटी की कंपनी है ना, ये चार हज़ार चार सौ अचीव करने में भी ज़्यादा महीने टाइम नहीं लगेगा। एक बार बस मोमेंटम पकड़ने दीजिए पहले जैसा, ऑटोमेटिकली अचीव कर जाएगा। अब जो इंपॉर्टेंट सवाल है, चलो ठीक है, ये तो टेम्पोररी है, मतलब टेम्पोररी मतलब इमीडिएट अगर हम बात करें, जो ये सारे टारगेट दे रहा है जो हमें ऑलरेडी देखने को मिल गया, ये जो एग्रीमेंट साइन हुआ अर्जेंटीना डिफेंस मिनिस्ट्री की तरफ से। बट नेक्स्ट दस साल का क्या मामला है तो मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, ये विकीपीडिया है जो कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड का। कंपनी के बाद ऑर्डर बुक का कोई कमी नहीं है, मतलब लगातार कंपनी को ऑर्डर मिलता जा रहा है, और खास करके आज की डेट में कंपनी बड़े-बड़े प्रोजेक्ट को लेके काम कर रहा है, जो कि सबसे ज़्यादा एडवांटेज देता है ये कंपनी को। तो मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। देखिए ऑलरेडी आपको मालूम होगा कि हमारे जो एयरफोर्स है उसके यहाँ पे जो तेजस का मार्क वन है वो तो यूज़ कर रहा है, उसके साथ साथ तेजस का जो मार्क वन ए वर्जन, ध्यान से समझना, ये मार्क वन है जो कि ऑलरेडी कुछ साल पहले लॉन्च कर चुका है। मार्क वन ए वर्जन जो कि ऑलरेडी कंपनी आप देख सकते हो टोटल 83 ऑर्डर मिल चुका है इंडियन एयरफोर्स की तरफ से। वो मे बी जो खबर सुनने के आ रहा है कि इस साल आ, मतलब एंड होते होते लॉन्च कर देगा। और उसके साथ साथ तेजस का mark A sorry mark two version जो कि होगा आपका 4.5 plus generation medium weight fighter, ठीक है। तो ये यहाँ पे तो लिखा है कि 2023 में लॉन्च करेगा, बट मोस्ट प्रॉब्ली ये 24 हो जाएगा क्योंकि सरकारी काम है, अब सभी को मालूम है कि थोड़ा बहुत डिले हो सकता है। ये तो दोस्तों तेजस का जो तेजस एयरक्राफ्ट है mark one, mark one A, mark two. अब बात यह है उसके बाद क्या है, देखिए ये देखिए T E B E F यानी twin engine डेक बेस्ड फाइटर, ये भी रहेगा दोस्तों आपका 4.5 प्लस जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट। और मोस्ट जो इंडिजीनियस यहाँ पे सबसे एडवांस HAL काम कर रहा है एम का, जो कि हमने देखा कुछ टाइम पहले यूएस जाके एक बहुत बड़ा डील भी साइन हुआ है, उसके साथ साथ फ्रांस की एक कंपनी के साथ भी डील साइन करने का प्लान चल रहा है इंजन को लेके, वह है एम का, जो कि रहेगा इंडिया का पहला indigenous fifth generation fighter aircraft. तो आप देख सकते हो ये भी मोटा मोटी रफली पकड़ लीजिए नेक्स्ट पाँच साल छः साल के भीतर लॉन्च हो जाएगा। उसके बाद देखिए जो एमका का मार्क टू वर्जन जो कि रहेगा 5.5 जनरेशन, मतलब उससे भी ज़्यादा। यहाँ पे देखिए mark two greater than 5.5 fifth generation, ठीक है, तो मतलब उससे भी ज़्यादा। तो आप समझ सकते हो ये सारे जो एडवांस एयरक्राफ्ट जब कंपनी बाजार में एक एक करके लॉन्च करेगा, और इंडियन जो एयरक्राफ्ट होता है ना, जो Indian made in India aircraft में ये खासियत ये रहता है कि इसमें जो प्राइस होता है, कॉस्टिंग जो है वो बहुत कम रहता है, जो कि कुछ टाइम पहले भी हमने देखा था HAL की तरफ से या जो कि इंडियन एयरफोर्स की तरफ से भी ये मेंशन किया था कि एमका का जो प्राइस है नॉर्मल जो फाइव फिफ्थ जनरेशन या फाइव पॉइंट फिफ्थ जनरेशन का जो एयरक्राफ्ट है बाजार में आज मौजूद है, चाहे चाइना के पास है, रशिया के पास है या यूएस के पास है, उससे लगभग सिक्सटी परसेंट प्राइस कम रहेगा एमका का। तो आप समझ सकते हो उस केस में डिमांड कितना हाई रहेगा, क्योंकि हर किसी देश को चाहिए fifth generation, fifth five point five generation का एयरक्राफ्ट, और ऐसे में अगर इंडिया सस्ते में दे देता है तो उस केस में डिमांड भी उतना ही बढ़ेगा। तो होपफुली आपको लॉजिक समझ आ गया। अब देखिए ये तो सिर्फ मैं एयरक्राफ्ट की बात बोला, मैं आपको जो दूसरी इंपॉर्टेंट पॉइंट वो तो आपको दिखाना भूल ही गया। ये देखिए हेलीकॉप्टर के ऊपर भी काम करे, जो कि कुछ टाइम पहले ही 2022 में प्रचंड नाम करके हेलीकॉप्टर ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है बाजार में। ऑलरेडी यहाँ पे हमने देखा दस जो इसका ऑर्डर मिला था बिल्ड कर चुका है। आगे भी देखिए बहुत सारे ऐसे मल्टी रोल हेलीकॉप्टर बाजार में लॉन्च करने का प्लान है। तो ना केवल एयरक्राफ्ट बल्कि यहाँ पे हेलीकॉप्टर के मामले में भी कंपनी बहुत बेहतरीन काम कर रहा है। अब देखिए एकदम सीधे साधा बात कि ये शेयर में कोई बहुत बड़ा करेक्शन, कोई बहुत बड़ा गिरावट की उम्मीद मत, मत रखना। अगर आपको चार परसेंट पाँच परसेंट थोड़ा थोड़ा करके नीचे भी मिल रहा है तो I think उसकी आपको ग्रैब करना चाहिए अपॉर्चुनिटी। जैसे कि आप देख सकते हो एक हफ्ते के अंदर, मतलब पाँच ट्रेडिंग डेज के अंदर शेयर देखिए जहाँ पे अपना ऑल टाइम हाई टच किया था ऑलमोस्ट चार हज़ार के आसपास। यहाँ पे एक बार दिखा देता हूँ, ये देखिए कितने पे, तीन हज़ार नौ सौ अट्ठानबे रुपये पे। तो वहाँ से अगर हम बात करें ऑलमोस्ट आज के डेट में शेयर पाँच साढ़े पाँच पर नीचे ही चल रहा है। तो I think ये बेस्ट मौका है शेयर को थोड़ा थोड़ा करके एक्युमुलेट करने के लिए। बाकी देखिए ये कंपनी का बहुत ज़्यादा फायदा भी है। एक तो देखिए सरकारी कंपनी होने के नाते कंपनी डिविडेंड बहुत अच्छा देता है। यहाँ पे एक्चुअली डिविडेंड यील्ड का जो यहाँ पे लिखा नहीं है, बट कंपनी डिविडेंड बहुत अच्छा देता है। साल में तीन बार डिविडेंड कंपनी देता है, ठीक है। पी रेशियो की बात करें तो वैल्यूएशन भी आप समझ सकते हो बहुत कम है। बड़े कंपनी है जिस वजह से आपका पैसा सेफ एंड सिक्योर रहेगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट, ये डेट फ्री कंपनी है और जो सबसे ज़्यादा इसको खासियत बनाता है आज की डेट पे अगर आप थोड़ा मार्केट को स्टडी करके देखोगे, ये जो फाइटर एयरक्राफ्ट है, ये जो हेलीकॉप्टर है, ये अकेले दोस्तों जो हाई स्केल में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड एक ही मात्र कंपनी है जो कि बनाता है, मैन्युफैक्चर करता है, ठीक है। तो जिस वजह से इसको थोड़ा डिफरेंट करता है दूसरे कंपनी से और जिस वजह से हमेशा मैं इसको सजेस्ट भी करता हूँ। बाकी दोस्तों फिर भी आपका कोई डाउट्स है, आपको लॉजिक ठीक नहीं लगा या कोई क्वेरीज है, आप मुझे कमेंट के थ्रू पूछ सकते हो। तो फिलहाल इस वीडियो को यहाँ पे वाइंड अप करता हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।